हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे design step of simply supported beam. देखिए आपके एग्जाम में या तो डिजाइन स्टेप डायरेक्टली लिखने के लिए आ जाएगा, वो कहेगा कि simply supported beam का design step लिखिए, या फिर इसी पर क्या आ जाएगा आपका न्यूमेरिकल आएगा। तो इस चैप्टर में आपको हमको तीन चार न्यूमेरिकल पढ़ना पड़ेगा। एक design of compre design of beam यानी डिजाइन ऑफ कंटिलीवर बीम और design of simply supported beam. फिर हम पढ़ेंगे क्या डिजाइन ऑफ स्लेब, उसके बाद मेरा अगला टॉपिक आएगा डिजाइन ऑफ कॉलम फुटिंग। समझिएगा, आपको हम बेसिक कंसेप्ट बता दिए थे कि डिज़ाइन करने का मतलब क्या है, डिज़ाइन करते कैसे हैं और क्या क्या हमकी ज़रूरत पड़ती है डिज़ाइन करने के लिए, किसके किसके अनुसार हम डिज़ाइन करेंगे। ये तो हम पिछले वीडियो में सब बताए थे आपको। चलिए स्टेप देखते हैं। स्टेप आप लोग अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। हम एक बार किनारे हटें, आप लोग स्टेप एक बार नोट कर लीजिए। अब समझिएगा स्टेप फर्स्ट क्या है, ओवरऑल। देखिए पूरा स्टेप क्या है, इंग्लिश में लिखा है, हिंदी में लिखते ही रह जाएंगे, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आज से हम क्या करेंगे, डिजाइन डिजाइन ही डिजाइन करेंगे लास्ट तक, तो स्टेप आपको रट जाएगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब क्या है स्टेप फर्स्ट क्या है, ओवरऑल डायमेंशन ऑफ बीम। यानी देखिए हिंदी में बताते चल रहे हैं, ओवरऑल डायमेंशन ऑफ बीम यानी बीम का कुल माप, ओवरऑल डायमेंशन ऑफ बीम यानी बिल बीम का कुल माप। उसमें पहला सबसे पहले क्या निकाले हैं, assume effective depth of beam यानी बीम का क्या प्रभावी गहराई है ना, assume effective depth of beam यानी बीम का प्रभावी गहराई। एज्यूम माने हम माने हैं, ठीक है, एज्यूम मतलब होता है मानना। तो effective assume effective depth of beam यानी हम खुद माने हैं क्या कि बीम की गहराई इतना होना चाहिए, कितना, स्पान बाई एट से लेकर स्पान बाई ट्वेल्व तक, ठीक है। जनरली हम डिजाइन कितने पर कर देते हैं, स्पान बाई टेन। अब समझिएगा, आप जानते हैं इफेक्टिव डेप्थ जैसे निकलता है, यही तो आपका बीम है, ठीक है। देखिएगा ये क्या है आपका बीम, यहाँ तक की गहराई क्या होता है, यहाँ तक की गहराई होता है effective depth in small D. इसमें इफेक्टिव कवर जोड़ते हैं तो क्या मिलता है आपको, टोटल डेप्थ, है ना, क्या मिल जाएगा आपको, टोटल डेप्थ। तो दूसरा स्टेप मेरा क्या है, यानी पहले स्टेप में दूसरा पॉइंट क्या है, टोटल डेप्थ ऑफ बीम यानी एज्यूम, अभी भी टोटल डेप्थ को हम क्या कर रहे हैं, मान ही रहे हैं, यानी capital D assume equal to effective depth assume plus effective cover. यदि इफेक्टिव कवर नहीं दिया है तो simply supported beam के लिए इफेक्टिव कवर तीस से पचास में रख देंगे। उसके बाद आता है एज्यूम विड्थ ऑफ बीम यानी बीम की मानी गई चौड़ाई, यानी हम खुद अपने मान रहे हैं कितना, टोटल डेप्थ का बाई टू या टोटल डेप्थ का टू बाई थ्री।
अब समझिएगा हम क्या कहते हैं, जब डिजाइन करेंगे तो बीम की लंबाई, चौड़ाई और रेनफोर्समेंट ही निकालते हैं, ज़्यादा कुछ निकालना नहीं है। तो ये क्या किए हैं हम, एज्यूम यानी माने हैं, क्या माने हैं, प्रभावी गहराई एट से लेकर टेन या फिर एट से लेकर ट्वेल्व तक जनरली स्पान बाई टेन। दूसरा क्या माना है, टोटल डेप्थ। उसके बाद क्या माना है, चौड़ाई। तो पहला स्टेप समझिएगा, पहले स्टेप का कोई नियम नहीं है, ऐसा नहीं है कि इतने का ही है। कहने का मतलब है कि ये कोई नियम नहीं है, ये कोई रूल नहीं है कि स्पान बाई एट से स्पान बाई टेन ही होना चाहिए। अब जो मन करे वो लेकर निकाल दीजिए, अब नहीं इसको मानिए, अब डायरेक्टली लिख दीजिए कि स्मॉल डी इक्वल टू इतना बाई इतना इतना, ठीक है, जो मन करे वो लेके कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस अंतर क्या आना चाहिए, अब इसको यानी पहले स्टेप को जैसे मन करे वैसे लाइए, लेकिन ये जो आपका पांचवा स्टेप आएगा इसमें कंडीशन फॉलो होना चाहिए। अभी हम बताएंगे कैसे। तो अब समझिएगा, small D upon span by eight है तो स्पान के जगह इफेक्टिव स्पान भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। स्पान की जगह क्या हो सकता है मेरा, इफेक्टिव स्पान भी रख सकते हैं, स्पान भी रख सकते हैं, स्पान बाई एट, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, जितना मन के सिक्स सेवन स्पान बाई कुछ भी रख दीजिए। यानी पहले का कोई नियम ही नहीं है, पहले स्टेप का कोई नियम नहीं। ये क्या है आपका थंब रूल, इस, इत, मतलब इतने पर लगभग आपका आएगा, है ना। ये क्या है आपका, करते करते आपको पता चल जाएगा। देखिए इसको लिया कैसे गया है और समझिएगा, इसको लिया कैसे गया है। देखिए हम क्या बताए थे आपको एक बार, कंट्रोल ऑफ डिफ्लेक्शन में बताए थे, स्पान एल अपान डी, यानी स्पान अपान डेप्थ इजकल टू कितना था simply supported beam के लिए बीस, तो यहीं से डी इजकल टू कितना गया है, स्पान बाई बीस, है ना। यही यहीं से देखिए डी इजकल टू क्या आ जाएगा, स्पान बाई ट्वेंटी। तो इसी को गहराई को बढ़ा दिए हैं, गहराई को बढ़ाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ट्वेंटी को घटाना पड़ेगा, नीचे वाला वैल्यू घटाना पड़ेगा। तो यही नीचे वाला वैल्यू घटाने के लिए क्या किए हम, इसको दस लिख देंगे, यानी ट्वेंटी से कम ही लिखना है, ठीक है। ट्वेंटी से कम दस, पंद्रह, बीस, है ना, अट्ठारह, सत्रह, इन स्पान बाई कुछ भी रख के आप बीस के अंदर आप निकाल दीजिए क्या डेप्थ। तो आपको समझ आएगा कंसेप्ट क्या है इसका। एक क्या कर रहे हैं, डिफ्लेक्शन कंट्रोल के लिए L upon span upon D equal to twenty होता है, तो उसके ट्वेंटी के अंदर ही हमको रहना है, ठीक है, है ना। तो ट्वेंटी के अंदर रहना है तो स्पान बाई एट टेन या फिर इफेक्टिव स्पान बाई कुछ भी रख दीजिए, इसका कोई नियम नहीं है। अभी वो कैसे फॉलो करना चाहिए फाइव स्टेप में हम बताएंगे। अब समझिएगा, पहला निकालने के लिए ओवरऑल डायमेंशन ऑफ बीम निकालने के बाद हम कहाँ पहुँचेंगे, कहाँ, इफेक्टिव लेंथ। इफेक्टिव लेंथ आप पीछे बता चुके हैं हम, फिर भी देख लीजिए, to determine effective length of beam, यानी बीम का प्रभावी लंबाई ज्ञात करना। List of the following is taken, यानी निम्न में से जो कम हो, निम्न में से जो कम हो, किसमें किसमें से, clear length plus effective depth और clear length plus width of support. इसको तो बहुत अच्छे से बता दिए हैं। यदि विड्थ ऑफ सपोर्ट ना दिया हो तो कितना मान लेंगे, दो सौ तीस एम एम।
अब थर्ड स्टेप में क्या निकालेंगे हम, लोड। लोड आपका एक यूडीएल लोड दिया रहेगा या फिर पॉइंट लोड, कुछ भी दे सकता है। यूडीएल लोड देगा और पॉइंट लोड भी दे सकता है, लेकिन जनरली क्या आएगा आपका, यूडीएल लोड ही आएगा। यूडीएल लोड आपका दिया रहेगा, हो सकता है यूडीएल में सेल्फ लोड भी दे दे, ठीक है, तो सेल्फ लोड भी नहीं निकालेंगे। लेकिन सेल्फ लोड ऑफ बीम क्या होगा, देखिएगा सेल्फ लोड क्या होगा, भार बराबर क्या होता है, घनत्व गुणे आयतन, यही तो होता है। तो आयतन के लिए लंबाई, चौड़ाई और गहराई, आयतन के लंबाई, चौड़ाई, गहराई, उसके बाद क्या हो जाएगा, डेंसिटी हो जाएगा किसका, density of RCC structure. RCC का डेंसिटी कितना होता है, पच्चीस हज़ार न्यूटन प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। अब क्या करेंगे, टोटल लोड निकालेंगे, डब्लू वन और डब्लू टू को जोड़ देंगे, किस में आएगा टोटल लोड, न्यूटन प्रति मीटर में। उसके बाद निकालेंगे डिजाइन लोड या फैक्टर्ड लोड डब्लू डी, क्या हो जाएगा आपका टोटल लोड गुणे एक दशमलव पाँच, यानी सेफ्टी ऑफ फैक्टर से क्या कर दिया हम, गुणा कर दिए। जैसे मेरा लोड निकल गया और लेंथ निकल गया, लोड और लेंथ निकालने के बाद अगला स्टेप क्या होता है, बेंडिंग मोमेंट। क्योंकि bending moment is equal to क्या होता है, बेंडिंग मोमेंट होता है W L square upon eight, है ना। तो डब्ल्यू भी मिल गया आपको थर्ड में, सेकेंड में आपको प्रभावी लंबाई भी मिल गया है। तो फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट या फिर अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट कितना हो जाएगा, W effective length square by eight. अब क्या करेंगे, देखिए अब क्या किए हैं, equate balance, equate balance factored bending moment with limiting moment of resistance. Equate balance मतलब संतुलन बनाना, इक्वेट बैलेंस मतलब संतुलन बनाना, किसके किसके बीच, फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट या अल्टीमेट बेंडिंग मोमेंट एमडी तथा लिमिटिंग मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस। आप पढ़े थे जब एमआरसी एमआरटी पढ़े थे, यानी एमआर का बीएम से क्या कर रहे हैं हम, समझिएगा, एमआर का बेंडिंग मोमेंट से हम क्या कर रहे हैं, संतुलन बना रहे हैं, बराबर कर रहे हैं, इक्वेट बना रहे हैं। यानी जितना आपका बेंडिंग मोमेंट आएगा उतना ही तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस उत्पन्न होगा। तो इन दोनों को क्या कर रहे हैं हम, इक्वल करेंगे। जब इक्वल करेंगे तो क्या होगा, M D is equal to R U B D square, क्योंकि एम आर is equal to क्या होता है, आप पीछे पढ़े हैं, आर यू बी डी का स्क्वायर। तो यहीं से डी मेरा निकल जाएगा, D is equal to M D, M D upon R U B, है ना। देखिए D is equal to M D upon R U B. ये जो डी आया है, समझिएगा, ये जो डी आया है वो डी क्या है, रिक्वायर्ड। यानी देखिए लोड, लोड मिला, लेंथ मिला, उसके अनुसार एम डी मिला, एम डी यानी बेंडिंग मोमेंट, और बेंडिंग मोमेंट के बराबर हम क्या रख दिए हैं, समझिएगा, यानी फैक्टर्ड बेंडिंग मोमेंट के बराबर हम क्या लिख दिए, रख दिए हैं, resist moment of resistance. Factored bending moment के बराबर क्या रखे हैं, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस। यानी इतना बेंडिंग मोमेंट तो आ रहा है आपका, आपके बीम पर इतना बेंडिंग मोमेंट आ रहा है तथा इतना बेंडिंग मोमेंट के द्वारा वो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस दे रहा है, ठीक है। इतने से वो क्या कर रहा है, रजिस्ट कर रहा है, यानी दोनों का मान बराबर हो गया। यानी इतना बेंडिंग वहन करने के लिए जो गहराई मिलेगा उसे हम कहेंगे रिक्वायर्ड इफेक्टिव डेप्थ। क्या मिलेगा यहाँ, रिक्वायर्ड इफेक्टिव डेप्थ, ठीक है।
यानी इतने की आपको ज़रूरत है। कितने को under root M D upon R U B. अब आर यू बी भी देखेंगे, आर यू बी एक गुणांक होता है, वो स्टील ऑफ ग्रेड और कंक्रीट के ग्रेड पे डिपेंड करता है, उसको हम देखेंगे। तो डी रिक्वायर्ड क्या होगा आपका, M D upon R U B, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, जैसे डी रिक्वायर्ड निकला, यानी इतनी की ज़रूरत है। अब हम चेक करेंगे कि जो हम एज्यूम यानी माने हैं, जो हम एज्यूम माने हैं वो जितना हमको ज़रूरत है उससे अधिक है कि कम है। यानी जो हम एज्यूम किए हैं इफेक्टिव डेप्थ का, उसका मान यदि रिक्वायर्ड इफेक्टिव डेप्थ से अधिक है तो मेरा सेक्शन क्या है, ओके है, ठीक है। सेक्शन क्या है आपका, ओके। यानी यदि जितना रिक्वायर्ड है, जितना हमको ज़रूरत है गहराई का, उससे कम गहराई हम माने हैं तो आपका सेक्शन मस्ट बी रीडिजाइन, यानी सेक्शन को क्या करना पड़ेगा, हमको पुनः डिजाइन करना पड़ेगा। तो बस यही सिंपल कंसेप्ट है फर्स्ट और फाइव में। अब फर्स्ट का कोई नियम नहीं है, अब जैसे मन करे वैसा इसको गहराई को लाइए। बस क्या होना चाहिए कि डी एज्यूम यानी जो माने हैं वो रिक्वायर्ड से अधिक होना चाहिए। क्यों अधिक होना चाहिए समझिएगा, डी अधिक होने से फायदा क्या होता है। आप पढ़े होंगे bending equation M R upon I F upon Y, यही पढ़े होंगे, ठीक है। और क्या पढ़े होंगे, ई अपान आर. तो M R is equal to क्या लिख सकते हैं, इसको खत्म कर दे, M R is equal to क्या लिख सकते हैं समझिएगा, I into F upon Y. अब आई को क्या लिख सकते हैं समझिएगा, M R is equal to I को क्या लिख सकते हैं, आई को B D Q upon twelve F upon Y लिख सकते हैं। अब बताइए एम आर डायरेक्टली किस पे डिपेंड कर रहा है, एम आर डायरेक्टली डिपेंड कर रहा है, देखिएगा एम आर डायरेक्टली डी पर नहीं, बी पर और डी क्यू पे। तो आपको यहाँ से पता चला होगा कि जैसे हम गहराई बढ़ाएंगे वैसे मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस, यानी मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस होता क्या है, यानी बीम का ताकत, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या हुआ, बीम की स्ट्रेंथ। तो जैसे हम डी बढ़ाएंगे तो एम आर क्या हो जाएगा, तीन गुना बढ़ेगा। आपको लग रहा होगा ना, अभी तो इसमें से एक कटता है, वाई से कट जाएगा, लेकिन अभी समझिए सिंपल सा, एम आर ने डी के बढ़ाने से एम आर बढ़ेगा, बी के भी बढ़ाने से एम आर क्या होगा आपका बढ़ेगा। इसलिए हम गहराई को क्या करते हैं, इधर बढ़ा के मानेंगे। जितना भी अधिक डी एज्यूम मान लेंगे मेरा कोई अंतर नहीं पड़ता है, क्योंकि अधिक मानेंगे तो आपका अधिक मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस देगा, है ना। तो आपका एक जेई का क्वेश्चन बनता है कि धरन की चौड़ाई और धरन की गहराई किसको बढ़ाने से मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस अधिक बनता है। तो देखिए डी को बढ़ाने से क्या होगा, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस अति, अधिक, अधिक उत्पन्न होगा। क्यों? क्योंकि ये डी पर क्या है, क्यू है और सिर्फ बी सिंगल है। तो आपको कंसेप्ट पता चला होगा क्यों अधिक चाहिए डी एज्यूम का मान, ठीक है। अब चलिए देखते हैं आगे। इन इतना क्या हो गया, हमको पता चल गया कि मेरा पहला कंडीशन आ गया तो सेक्शन मेरा ओके है। दूसरा कंडीशन आया तो फिर हमको काटना नहीं है, लिखना है कि रीडिजाइन करने पर, पुनः बीम का डिजाइन करने पर फिर हम शुरू से क्या कर देंगे, शुरू कर देंगे। लेकिन मेरा क्या आना चाहिए, फर्स्ट आएगा, यानी डी एज्यूम का मान अधिक होना चाहिए डी रिक्वायर्ड से। मेरा सेक्शन क्या हो गया, ओके। यानी क्या किए कि अब बीम का आप डिजाइन कर दिए, क्या किए, बीम का डिजाइन यानी बीम का लंबाई चौड़ाई आप क्या मान ले, क्या हो गया आपका, सही हो गया है। अब क्या निकालेंगे, रेनफोर्समेंट। हम क्या बताए थे कि डिजाइन कुछ नहीं है, लंबा बीम का चौड़ाई गहराई और रेनफोर्समेंट यही निकालना होता है। तो लंबा चौड़ाई गहराई इधर मिल गया हमको। अब क्या निकालेंगे, reinforcement, to determine reinforcement A S T required. अब क्या होता है, टोटल रेनफोर्समेंट को यानी टोटल कंप्रेशन को टोटल टेंशन के बराबर रखेंगे तो फार्मूला यही मिलेगा, दशमलव तीन छः एफ सी के एक्स यू मैक्स अपान दशमलव आठ सात एफ वाई। अब क्या करेंगे, यानी उतने रेनफोर्समेंट की आवश्यकता है, A S T required M M square आएगा। अब क्या करेंगे, हम एक छड़ का क्षेत्रफल मानेंगे। अब एक छड़ का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमको छड़ का व्यास चाहिए, तो हम मान लेंगे using five M M bar व्यास मान लेंगे हम। उसके बाद लिखेंगे एरिया ऑफ सिंगल बार, यानी एक छड़ का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, pi by four phi square. उसके बाद कितनी छड़ें लगी तो नंबर ऑफ बार हो जाएगा A S T required upon A T, यानी कुल छड़ों का क्षेत्रफल बटा एक छड़ों का क्षेत्रफल क्या आ जाएगा, कितनी छड़ों की संख्या है। अब देखिए हम डिजाइन कर चुके हैं, यानी क्या हो गया आपका डिजाइन हो गया। अब हमको एक चेक करना है कि मेरा जो हम डिजाइन किए हैं वो हर जगह वर्क सही करेगा कि नहीं, यानी सीयर में सेफ है कि नहीं, डिफ्लेक्शन में, चूँकि हम डिफ्लेक्शन का चेक यहाँ करते नहीं है, सिलेंडरनेस चेक, बहुत सारे चेक होते हैं, लेकिन डिप्लोमा में उतना नहीं देखना है। अब तीन चार चेक करना होता है, भी हम कर दे रहे हैं। अब हम चेक करेंगे मेरा बीम प्रॉपर काम करेगा कि नहीं करेगा, कहीं कटेगा तो नहीं, कहीं ज़्यादा लोड तो नहीं आ गया, झुक तो नहीं जाएगा, क्योंकि गहराई बढ़ाने से बीम का लोड क्या होता है आपका बढ़ता है, क्योंकि देखिए गहराई बढ़ाने से बीम का लोड बढ़ता है। तो ऐसा नहीं कभी एकदम ज़्यादा ही गहराई मना कर, मान करके डिजाइन कर देंगे, नहीं, वो कहीं ना कहीं फेल कर जाएगा। तो चेक इन रेनफोर्समेंट में क्या चेक करेंगे, सबसे पहले रेनफोर्समेंट को चेक करेंगे कि मेरा रेनफोर्समेंट कहीं एकदम कम तो नहीं डाला है, क्योंकि I S code कहता है कि रेनफोर्समेंट की यदि ज़रूरत भी नहीं है तो थोड़ा बहुत हमको डालना है। तो हम चेक करेंगे, चेक इन रेनफोर्समेंट में पहला चेक करेंगे चेक इन मिनिमम रेनफोर्समेंट, यानी ए टी नाट क्या है दशमलव आठ पाँच B D upon F Y. उसके बाद minimum reinforcement A T naught का मान रिक्वायर्ड ए एस टी से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। रिक्वायर्ड ए एस टी से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, क्योंकि मिनिमम रेनफोर्समेंट, इससे मिनिमम मेरा रेनफोर्समेंट नहीं है तो ओके। मिनिमम से मिनिमम मेरा जो आया है रिक्वायर्ड रेनफोर्समेंट, ये मिनिमम से मिनिमम नहीं होना चाहिए, यानी इससे कम नहीं होगा, तो इससे कम नहीं आएगा तो ओके हो जाएगा। उसके बाद हम ये चेक करेंगे कहीं छड़ यानी कहीं बीम में ज़्यादा तो छड़ नहीं डाल दिया, क्योंकि ज़्यादा डालेंगे तो महंगा हो जाएगा, और ज़्यादा डाल लेंगे तो बीम आपका हो जाएगा ओवर एनफोर्समेंट बीम। कौन सा हो जाएगा, ओवर एनफोर्समेंट, ये भी नहीं हमको करना है। तो चेक इन मैक्सिमम रेनफोर्समेंट करेंगे। ए एस टी मैक्सिमम क्या होता है, चार परसेंट ऑफ बी डी, ये तो सब बताया बता चुके हैं। यदि मैक्सिमम से मेरा कम है तो मेरा सेक्शन क्या है, ओके है, ठीक है।
आठवां स्टेप देखिए, आठवां स्टेप क्या है, यही आपको दिक्कत करेगा, स्टेप को यही थोड़ा फंसाता है, लेंदी कर देता है, डिजाइन ऑफ बीम को यही लेंदी करेगा। आठवां स्टेप में क्या लिखे हैं, यहाँ डिजाइन वाल, यहाँ डिजाइन ऑफ शियर एनफोर्समेंट का स्टेप होगा। अभी हम स्टेप लिखने लग जाएंगे तो पूरा स्टेप लग जाएगा, क्योंकि डिजाइन ऑफ शियर एनफोर्समेंट आप याद करिए। पहला स्टेप क्या था, to determine nominal shear stress यानी tau V equal to V U upon B D. उसके बाद क्या था, to determine design strength of design strength of beam without shear reinforcement, P equal to hundred S T upon B D. इसके अनुसार हम STEEL के ग्रेड, कंक्रीट के ग्रेड के अनुसार टाउ सी का मान ज्ञात किए थे। थर्ड स्टेप में क्या था, टाउ भी और टाउ सी का कंपेयर किए थे। उसमें आप देखेंगे केस फर्स्ट मिला था, टाउ भी का मान टाउ सी से कम है तो आपको शियर एनफोर्समेंट की आवश्यकता नहीं है, फिर भी हम क्या करते हैं, मिनिमम शियर एनफोर्समेंट को डालते हैं। मिनिमम शियर एनफोर्समेंट को कितने दूरी पर डालते हैं ये भी पता होगा। फिर सेकेंड केस आया आपका, ये टाउ भी का मान टाउ सी से अधिक हो गया तो हमको शियर एनफोर्समेंट की आवश्यकता पड़ी थी। आप shear reinforcement bent up bar के रूप में डाल सकते हैं, आप शियर एनफोर्समेंट वर्टिकल स्टीरप्स के रूप में डाल सकते हैं। लेकिन हम क्या बताए थे आपको, आसान होता है आपके लिए पूरे बेंट अप बार को कौन, पूरे शियर बल को कौन वहन कर ले, आपका वर्टिकल स्टीरप्स। और वर्टिकल स्टीरप्स को वहन करा दिए थे। उसके बाद नेट शियर फोर्स निकाल के बहुत कुछ किए थे, उसमें list of the following step है। नहीं, यहाँ क्या रहेगा, कौन सा स्टेप रहेगा, अब स्टेप एट, ठीक है, स्टेप नंबर एट को डालेंगे। यहाँ शियर एनफोर्समेंट का डिजाइन करेंगे, चेक इन शियर, यानी शियर में क्या करेंगे हम, चेक करेंगे। उसके बाद शियर में चेक करने के बाद मेरा नवा स्टेप आएगा चेक इन डेवलपमेंट लेंथ, यानी अभिलाग क्या डेवलपमेंट लेंथ यानी विकास लंबाई में जांच। इसके लिए बताया था क्या होगा, एल डी इजकल टू दशमलव एक दशमलव तीन M one upon V U plus L naught. अब एल डी क्या है, एल डी है आपका डेवलपमेंट लेंथ, इसका मान कितना होता है दशमलव आठ सात F Y phi upon four tau B D. Phi आपको पता है area of dia of steel है, टाउ बी डी क्या है bond stress, tau B D क्या है आपका बॉन्ड स्ट्रेस, यानी सारणी से निकालते हैं। एम वन क्या होता है आपका, एम वन होता है M R T, M R T मतलब दशमलव आठ सात F Y S T, D upon दशमलव चार दो एक्स यू, एक्स यू कितना होता है आपका, वो हम फार्मूले से यहाँ से हम निकालेंगे। अब समझिएगा। उसके बाद वी यू क्या है, factored shear force, factored shear force क्या होता है, factored load into effective length upon two, यानी W L by two. L naught क्या होता है, एनकरेज लेंथ होता है, एनकरेज लेंथ बारह फाई और इफेक्टिव डेप्थ में से दोनों में से जो अधिक हो उसी को क्या करेंगे, एल नॉट मानेंगे, which ever is greater. Now step के बाद हम दसवां स्टेप करते हैं एंकर बार, है ना, एंकर बार या हैंगिंग बार कितना एम एम, आठ से बारह एम एम के ऊपर बीम के दोनों कोनों पर एंकर या हैंगिंग बार को लटका देते हैं, ठीक है। ग्यारह स्टेप, ग्यारहवां स्टेप मेरा क्या हो जाएगा, स्केच खींचना। आपको दिख रहा होगा, नहीं कुछ दिख रहा है, स्टेप नंबर दस ग्यारह, कोई बात नहीं। यहाँ से स्टेप दस देखिएगा, स्टेप दस क्या हो जाएगा आपका, कुछ नहीं है, एंकर बार, ठीक है, एंकर बार या फिर है, है, हैंगिंग बार। स्टेप इलेवन क्या हो जाएगा, ग्यारह क्या हो जाएगा आपका, स्केच हम बना देंगे, ठीक है। स्केच आप ड्राइंग पढ़े होंगे जानते होंगे, नहीं भी तो उतना डायमेंशन से नहीं स्केच बनाना, हमको बस रफली थोड़ा सा दिखा देना उसको कैसे कैसे वर्क कर रहा है। तो ये था आपका design step of simply supported beam. आपके एग्जाम में इसको ना, इसको एकदम जितना स्टार देना होगा दे लीजिएगा, एग्जाम में आएगा आएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब आगे इसका हम क्या करेंगे, न्यूमेरिकल करेंगे।